Welcome back to my channel Pinky's Cooking Pathshala में आपका स्वागत है। स्वागत तो बनता है, काफ़ी महीनों के बाद मैंने वीडियो बनाया है। तो यहाँ पे मैं आज लेके आई हूँ आपके लिए काफ़ी इफ़ेक्टिव किचन के कुछ टिप्स जो कि रोज़ आपके काम में आएँगे, काफ़ी इफ़ेक्टिव है। तो चलिए देख लेते हैं।
कई बार क्या होता है, जब हम दूध रखते हैं गैस पे चढ़ा के तो वो गिर जाता है। बहुत टाइम तो ऐसा होता है, मेरे साथ भी बहुत बार ऐसा होता है। तो यहाँ पे एक टिप ये है कि पतीले के चारों तरफ हमें लगाना है घी या बटर। इसको आप देखिए हाथ से लगा लीजिए, बट ठंडे इस पे लगाइएगा, गर्म पतीले पे मत लगाइएगा, आपका हाथ जल सकता है। और आजमा के देखिए, बहुत इफ़ेक्टिव है। दूसरा टिप ये है कि पतीले के ऊपर जो चम्मच आ जाए उस तरीके का चम्मच या छन्नी आप रख दीजिए तो जो दूध है उबलकर पतीले के बाहर नहीं आएगा। बहुत, ये भी बहुत इफ़ेक्टिव है, ज़रूर आप ट्राई करें। तो चलिए टिप नंबर टू पे चलते हैं। तो यहाँ पे मिर्च जो है हम लंबे समय तक स्टोर कर सकते हैं, पंद्रह से बीस दिन तक। अगर हम इसकी डंडी जो है ऊपर की ये निकाल दें तो यहाँ पे सा एक मैंने बॉक्स ले लिया है, प्लास्टिक का बॉक्स, इसे हम स्टोर करेंगे इसमें ताकि जो मिर्चें हैं लंबे से लंबे समय तक ये रहे, टिकी रहे। तो यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर ऐड कर दिया है बॉक्स में। आप किसी भी प्रकार का एयर टाइट कंटेनर ले सकते हैं। तो यहाँ पे सारी मिर्चों की डंडियाँ मैंने निकाल दी है और टिश्यू पेपर इसलिए रखा है ताकि जो मॉइस्चर आए वो टिश्यू पेपर में ऑब्जॉर्ब हो जाए और मिर्चें भी ख़राब ना हो। इस प्रकार से रखेंगे तो आपकी मिर्चें पंद्रह से बीस दिन आराम से चलेगी। अब आप फ्रिज में रख दीजिए। अगली टिप यह है कि लहसुन छिलते छिलते हमारे नाखूनों में दर्द होने लगता है, तो इससे बचने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है थोड़ा सा पानी और इसको लहसुन की कलियों को मैंने ऐड कर दिया है। पाँच से दस मिनट के लिए इसे भिगो के रखिए। उसके बाद आप देखेंगे इतने आसानी से लहसुन के छिलटे निकल रहे हैं। लहसुन के छिलटे निकालने में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होती है, तो ये टिप आप ज़रूर इस्तेमाल करें, बहुत ही काम आएगी। बहुत ही आसानी से आप देखिए दस मिनट भिगोने के बाद नॉर्मल पानी में आपको इसको भिगोना है। देखिए कितने आसानी से ये छिलटा अलग हो जा रहा है। और इसके बाद नेक्स्ट टिप ये है कि ये प्याज जो है खाने में टेस्टी तो खाने को बहुत ही टेस्टी बनाता है, बट जब हम इसे काटते हैं तो ये इससे बहुत ही आँसू लाता है। तो इसके लिए टिप ये है कि आप या तो बहुत ही ठंडा पानी ले लीजिए या तो इसमें आइस क्यूब्स ऐड कीजिए पानी में और प्याज को 10 से 15 मिनट के लिए भिगो के रख दीजिए, या तो प्याज को आप फ्रीज़र में पाँच मिनट के लिए रख सकते हैं। इसके बाद आप काट लीजिए, बिल्कुल भी आँसू नहीं आएँगे, बहुत ही इफ़ेक्टिव है। चलिए तो बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। तो ये मैंने लिया है राई। जब भी हम तड़का लगाते हैं राई और ज़ीरे का तो एक साथ राई और ज़ीरा ऐड करते हैं, तो ऐसा ना कीजिए क्योंकि राई और ज़ीरे का फ्राई होने का टाइमिंग बहुत ही डिफरेंट होता है। तो सबसे पहले आप राई ऐड कीजिए, इसको अच्छे से चटकने दीजिए, इसके बाद ही आप ज़ीरा ऐड करें। तो चलिए बढ़ते हैं अगले टिप पे। काफ़ी टाइम ऐसा होता है कि ये जो ऊपर की ब्रेड होती है ये बच जाती है। हम सॉफ्ट वाली ब्रेड्स तो खा लेते हैं, बट ये नीचे और ऊपर वाली ब्रेड्स काफ़ी सारी बच जाती हैं, तो इसका भी इस्तेमाल हम बहुत ही अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इन जो सारी ब्रेड्स हैं जो ऊपर और नीचे वाली काफ़ी सारी मेरे पास जमा हो चुकी थी, तो मैं इसी प्रकार से इसको कर लेती हूँ। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी के पॉट में सारी ब्रेड को ऐड कर दी है और अब हम इसका एक पाउडर बना लेंगे। इसका ब्रेड क्रम्स हम रेडी करने वाले हैं, जो कि बहुत ही यूज़फुल है, बहुत काम में आता है। जब भी हम रोल्स बनाते हैं, जब भी हम वेज कटलेट बनाते हैं तो इस प्रकार से हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर हम ब्रेड क्रम्स बाहर मार्केट में ख़रीदने जाएँगे तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली पड़ता है। तो बेटर ऑप्शन यही है कि आपको इसके पीसना है और इसे अच्छे से धीमी धीमी आँच पे भुन लीजिए। भुन लेने के बाद इसका कलर जो है थोड़ा सा हल्का सा डार्क होने दीजिए आप। और अब हम इसे क्या करेंगे, थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे पाँच मिनट के लिए। ठंडा होने के बाद इसे एक एयर टाइट कंटेनर में हम स्टोर करके रख देंगे और आप इसे महीनों तक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए इस प्रकार से आप इसे स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं हमारी अगली टिप पर। तो कई बार क्या होता है कि फ्रिज में बहुत ही स्मेल आने लगती है काफ़ी सारी सब्जियों की। तो अब हम क्या करेंगे, एक न्यूज़पेपर ले लिया है, इस पर थोड़ा सा पानी छिड़क लिया है और इसको ऐसा बॉल बना लीजिए। इस तरीके से देखिए, इस तरीके से मैंने पानी, इसमें पानी ऐड करके इसका बॉल बना लिया है न्यूज़पेपर का। अब हम इसे रखेंगे फ्रिज में हमारी। तो आप इसे रख दीजिए पाँच से छः घंटों के लिए। तो सारी जो महक है, स्मेल है, ये पेपर जो है अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगा। और पाँच से सात घंटों के बाद आप इसे पेपर को निकाल दीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं अगली हमारी टिप पर। तो यहाँ पे काफ़ी बार ये होता है कि जो छन्नी है इसमें काफ़ी सारी चाय पत्ती जमा हो जाती है, काफ़ी सारा डिपॉजिट जो है जमा हो जाता है। तो इससे हमें क्या करना है, गैस पे डायरेक्टली गैस पे इसे गर्म करना है। आप ध्यान से कीजिएगा, ये काफ़ी गर्म हो जाती है। तो देखिए इस प्रकार से इसमें धुआँ आ रहा है। धुआँ आने के बाद देखिए इस प्रकार ये जल भी जाए तो आप घबराइएगा नहीं। तो धीमी आंच ही रखिए, गैस अपना, मेरा गैस इस समय पे ऑन ही है। तो अच्छे तरीके से इसे जल जाने दीजिए। तो इसी प्रकार से जो छन्नी है ये अच्छे से क्लीन हो पाएगी। तो देखिए कुछ मिनट के लिए, एक से दो मिनट के लिए मैंने इसे डायरेक्ट फ्लेम पे रखा है, गैस पे रखा है। अब यहाँ पे ये ऐसे रेड होने तक हमें इसे गैस पे ही रखना है और इसके बाद हम इसे ठंडा करने के लिए रख देंगे। देखिए ये गर्म हो चुकी है काफ़ी। अब मैं इसे ठंडा करने के लिए रख दूँगी पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट के बाद इसे ऐसे मैंने पटक दिया है। तो इस तरीके से जो सारा इसमें डिपॉजिट था, चाय पत्ती थी, ये निकल जाएगी। देखिए अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे जो काता होता है हमारा बर्तन मांजने का, इसे हम अच्छी तरीके से घस लेंगे, मांज लेंगे। तो इसे जब हम मांजेंगे तो जो डिपॉजिट है, जो चाय पत्ती है और बाकी जो भी आप चाय पत्ती छानते हैं इसे छन्नी से, ये निकल जाएगा। देखिए इस प्रकार से जो छन्नी है ये बेहतरीन तरीके से साफ़ हो गई है। नेक्स्ट टिप ये है कि जब भी हम नया बर्तन लाते हैं तो ये स्टिकर हम निकालने की कोशिश करते हैं, निकलता नहीं है और इस तरीके का एक गंदा सा स्टेन आ जाता है। तो आप जो भी न्यू बर्तन लाते हैं जिसका स्टिकर निकालना चाहते हैं उसे कुछ सेकंड के लिए गैस पे इस तरीके से गर्म कर लीजिए और देखिए कितने आसानी से निकल चुका है।
तो ये छोटा सा वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो please do like, share and subscribe to my YouTube channel. साथ ही में बेल बटन भी दबा दीजिएगा ताकि वीडियो के आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको आ जाएं। Thanks for watching, bye and take care.